नव वर्ष की शुभकामनाएं देते हुए कब हम किसी वर्ष के मध्यान्ह में पहुंच जाते हैं मालूम ही नहीं चलता। वर्ष 2023 के तकरीबन छः महीने बीत चुके हैं और छः महीने लगभग लगभग बाकी हैं। उस समय हम ये चर्चा मिथुन राशि के जातकों के लिए लेकर उपस्थित हुए हैं कि 4 जुलाई से लेकर लगभग जो 31 दिसंबर 2023 तक का समय रहेगा, उसमें प्रमुख परिवर्तन जो भी हैं, क्या संकेत दे रहे हैं, उस माध्यम से हम अपनी यात्रा को कैसे देखने वाले हों और समझकर आगे बढ़ने वाले हों, यही चर्चा वृत्तांत आपके समक्ष हम लेकर उपस्थित हुए हैं। मिथुन राशि के जातकों को इस वर्ष के शुरुआत में ही ढैया समाप्त हुई और शनिदेव नवम भावस्थ क्रम के साथ में आ गए। जून के मध्यान्ह सिरे के बाद में शनिदेव वक्री हो गए और 4 नवंबर तक इनकी अवस्थाएं वक्री चलायमान है। सितंबर के सिरे के साथ में देवगुरु बृहस्पति भी वक्री हो जाएंगे। दो प्रमुख ताराग्रह कुछ समय के लिए साथ ही साथ वक्री रहने वाले होंगे। लाभ भाव में गुरु राहु का चांडाल दोष अभी भी बना हुआ है, जिसकी चर्चा 22 अप्रैल के बाद चहुं और रही, परंतु लगभग ढाई महीने भी उस सिरे को बीत चुके हैं। 30 अक्टूबर 2023 को ये दोष समाप्त हो जाएगा। देवगुरु बृहस्पति लाभ भावस्थ क्रम के साथ में रहने वाले होंगे और राहु की स्थितियां कर्म भावस्थ स्तर के साथ में आ चुकी होगी। नौकरी पेशा जीवन के आधार पर देखा जाए तो आप ये देखिएगा कि जो भाग्य का सहयोग है वो बेहद शानदार स्तर पर बना हुआ है। इन 5 से 6 महीनों में जहां एग्जिस्टिंग जॉब में आप थे वहां खुद को एक स्टेबिलिटी दी। जो ले ऑफ की चिंताएं 2022 में सता रही थी 2023 में पूरे तरीके से कम हुई, हमको कुछ गेन भी मिला, इंक्रीमेंट आदि भी अच्छे से मिले। अब मन परिवर्तन का है और क्यों नहीं परिवर्तन की ओर जाया जाए, बारंबार ये बात भीतर से निकल कर आ रही है। ये स्पष्टता भरे सुलभ संकेत अपने लिए आप लेकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा कि कोई भी चेंज यहाँ सामने आता है, नैसर्गिक तौर पर वो आपको बेहतरी दे रहा है। वजह इसके पीछे क्या है, आप ये देखिएगा कि शुरुआत में बुध अपने स्वराशि स्थान में पूरे तरीके से सहयोग की आभा को लेकर चल रहे हैं। सूर्यदेव यहाँ पर जब प्रथम, द्वितीय, तृतीय भावों की निरंतर यात्रा को तय करने वाले होंगे, कमोबेश ये स्थिति 15-16 सितंबर तक रहेगी। आपके लिए वहां सूर्यदेव की स्थितियां भी सकारात्मक। मंगल 18 अगस्त तक यहाँ पूरी तरीके से सहयोग की गतिविधियों को निर्मित किए हुए। अब विशेष बात यह कि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पराक्रम पर भी है और साथ ही साथ शनिदेव की भी दृष्टि पराक्रम पर है। पराक्रम वो स्थिति जहां से व्यक्तिगत स्तर का पुरुषार्थ निकल कर आता है। प्रथम भाव से हम आत्मविश्वास देखते हैं, परंतु उसके बाद यात्रा पुरुषार्थ की है, उसके बाद यात्रा क्षमता की है, उसके बाद यात्रा कर्म की है, उसके बाद यात्रा लाभ की है। जब आत्मविश्वास बना, पुरुषार्थ के साथ में शुरू हुए, क्षमताएं जुड़ी, उसके बाद में भाग्य के सहयोग को हमने आध्यात्मिक स्पंदन में देखा, कर्मशीलता के साथ में शुरू हुए, वहीं से लाभ देखा और लाभ के बाद में अंततोगत्वा यात्रा व्यय की ही है, भले ही वो सोच हो चाहे संसाधन हो।
ये जब अवस्था सामने निकल कर आती है तो व्यक्ति व्यवस्थित तौर पर परिवर्तन को स्वीकार कर पाता है। निरंतर प्रकृति परिवर्तनशील है, आसपास की अवस्थाएं परिवर्तनशील है, तो हम क्यों नहीं उस चेंज की एक्सेप्टेबिलिटी की नोट को एक अलग लेवल के ऊपर लेकर चलने वाले रहें। ये विश्वास जब भीतर तक स्थापित होता है तो फिर व्यक्ति रोकता और थकता नहीं है। इसी वजह से ये स्पष्टता अपने भीतर तक प्रतिध्वनित करके चलिएगा कि जो भी परिवर्तन आपके सामने आता है, आप एक जॉब के साथ में चल रहे हैं, स्टार्टअप की ऑफर आ जाती है, आप एक जॉब के साथ में है, कोई व्यक्ति विशेष कहता है कि यहां इन्वेस्ट कर दो, दो साल बाद हमारे साथ जुड़ जाना नौकरी छोड़कर, व्यक्ति को वो एक तरह से सब्ज बाग नजर आता है, परंतु जैसे ही वहां से वो स्पष्टता लेकर चलता है उसकी यात्रा अनूठी और विलक्षण होती है। उसी अवस्था के साथ में आप खुद को लेकर चलिएगा। ये याद रखा जाए कि जॉब के साथ में अब चेंजेस के अप्रोच के साथ में रिस्क की पोजीशंस को कहीं पर भी थॉट प्रोसेस में लेकर आने की रिक्वायरमेंट आपके लिए नहीं है। गुरु राहु का चांडाल दोष जरूर है, परंतु मिथुन राशि के जातकों से बारंबार हम ये निवेदन करना चाहेंगे कि यहां पर राहु पुण्य फलों का उदय करने वाले होते हैं। छायावादी पापी ग्रह जो अंतर चेतनाओं को प्रभावित करते हैं, परंतु इलेवेंथ हाउस के साथ में इनकी पोजीशन देखते ही बनती है। वहीं गुरु भी जो अमृतमय दृष्टि के साथ में पराक्रम और गृहस्थ भाव व्यापार भाव को देख रहे हैं। अनूठी स्थितियां आपके समक्ष निर्मित है। बिना किसी भी चिंता के अपनी यात्रा को आप तय करते चले जाइएगा और बेहद शानदार प्रभावी परिणाम आप स्वयं के लिए यहां पर देखने वाले रहेंगे। एक विशेष निवेदन आपसे ये भी कि जो आप खान-पान संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में जुड़ना चाहते हैं, शुक्र की अवस्था शुरुआत से लेकर सितंबर अक्टूबर तक आपके लिए सहयोगी रहेगी। इसके मध्य शुक्र वक्री भी होंगे, वहां और अधिक ताकत आपके समक्ष निकलकर आती हुई प्रतीत होगी। अब आप ये देखिए कि नवमेश होकर शनिदेव नवम भाव में है, इसे उच्च शिक्षा स्थान भी कहा गया है। यही भाव जो तृतीय त्रिकोण है, ये दर्शन का भी भाव है। यहीं से व्यक्ति आध्यात्मिक ओज को भी देखता है, भूतकाल की अवस्थाओं को भी यहीं से देखा जाता है और यहीं से पराक्रम के समसप्तक आधार की प्रवृत्तियां भी गणनाओं के साथ में आती है। यही वजह है कि जो आपकी फिलोसॉफी है वो एक पॉजिटिव साइन लेकर चल रही है। यही वजह है कि आपकी स्पिरिचुअल प्रोग्रेस और आपका एक्सपीरियंस जो है, अनुभव भी यहीं से देखा जाता है। जो आपका एक्सपीरियंस है वो क्यूमुलेशन के साथ में आपको सपोर्ट कर रहा है। जब आपको ये मालूम चल चुका कि इस व्यक्ति के साथ में जुड़ेंगे तो रिस्क तीस प्रतिशत है और सत्तर प्रतिशत फायदे हैं, जुड़ा जा सकता है, क्यों नहीं यात्रा को तय करें। ये स्पष्टता भरा स्पंदन आपके जीवन के प्रत्येक क्षण में परिवर्तन की मिश्री को घोलने वाला होता है। इस वजह से आप निर्णय के प्रतिबिंबित स्वरूप को लेकर चल सकते हैं। विशेष बात यह कि जब सितंबर में देवगुरु बृहस्पति वक्री होने वाले होंगे और आपके जन्म कालिक आधार पर एक बार जांचिएगा, परखिएगा कि यदि देवगुरु बृहस्पति वहां पर भी वक्रगत क्रम के साथ में रहे हैं तो आपके लिए यह समय और ज्यादा सपोर्टिव मेजर्स को एस्टेब्लिश करता चला जाएगा। इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक, जब तक देवगुरु बृहस्पति वक्री रहने वाले होंगे।
यही कारण है कि हम अगर जॉब की डिस्कशन से बिजनेस की तरफ भी शिफ्ट होते हैं, गुरु राहु की दृष्टि यहाँ सप्तम भाव पर रहेगी। गुरु तो नौवीं दृष्टि से अपने मूल त्रिकोण को देखने वाले होंगे। व्यापारिक जीवन के अंदर जो निर्णय आपने ले लिया है, अब उसमें उत्साह के चरमोत्कर्ष को लेकर चलिएगा। रविवार रविवार नहीं है, कामकाज के अंदर और अधिक भागदौड़ का दिन है। लोग उस दिन साथ में नहीं है, परंतु हम स्वयं के साथ में हैं। जब ये निष्ठा की प्रबलवती इच्छा व्यक्ति अपने साथ में लेकर चलता है, यकीन मानिए वो पूरे ही सफर को परिवर्तित करता चला जाता है। और वहीं आप टेक्सटाइल संबंधी कामकाज, हैंडीक्राफ्ट संबंधी कामकाज, ऐसे किसी भी क्षेत्र विशेष के साथ में अपनी उन्नति को देखना चाहते हैं जहां से आप स्वयं को एक अलग स्तर दे सकते हैं, रोकने की और थकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। ये स्पष्टता रखिएगा कि हायर एजुकेशन में टेक्निकल फील्ड की तरफ आप जाना चाहते हैं, बेहद अच्छी स्थितियां हैं। जो भी बड़ा निर्णय लेंगे उसमें धीमापन रहेगा, आपको लगेगा कि देरी हो रही है, परंतु ये देरी देरी नहीं है, ये स्थायित्व का वो मूल है जो आपको निर्मूल करने से बचाएगा। वहीं टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी है। जब हम इस चर्चा को ले रहे हैं तो शुक्र लक्षाधिपति योग बना रहे हैं। आप यहाँ 6 जुलाई तक किसी भी ओवर एक्साइटमेंट के बेस के साथ कमिटमेंट करने से बचिएगा। ये भी देखिएगा कि जो 16 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक का समय है वो आपके लिए इस तरह का है कि आप नौकरी पेशा जीवन में लंबे समय से सक्रिय नहीं थे, बारंबार प्रयास विफल सिद्ध हो रहे थे, परंतु यहाँ पुनः अपनी चेष्टाओं को सिद्ध आधार देना वो इन दिनों में आपके सामने हो सकता है। यानी कि जॉब में आप एक्टिव होने की पोजीशंस को देख सकते हैं। वहीं पराक्रम में प्रखर ओज रहने वाला होगा। याद रखें कि उस समय सूर्य और शनिदेव दृष्टि संबंध में होंगे पिता के साथ। वैचारिक विद्रोह से आप बचने का प्रयत्न कीजिएगा। मस्कुलर पेन से संबंधित समस्याओं से जितना सावधान होकर आप अपनी यात्रा को आगे बढ़ाते हैं उतनी बेहतरी। रचनात्मक क्षेत्र के साथ में प्रगति अपने अनूठे प्रतिभान को स्थापित करने वाली होगी, परंतु वहीं पर रक्त संबंधी विकारों से सावधान रहिएगा। एक विशेष बात यह भी है कि आपको आउट ऑफ द बॉक्स कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है। कई बार व्यक्ति लगता है कि अतिरिक्त जिम्मेदारियों का भार ढोकर वो क्या करेगा, परंतु वहीं से उसको संकेत मिल रहे होते हैं कि इस स्थान परिवर्तन के साथ, इस एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ जीवन यहाँ कामकाज के साथ बहुत बड़े लाभ देने वाला है। मंगल उसी श्रेणी का द्योतक क्रम है, उसके साथ आप खुद को लेकर चलिएगा। 18 अगस्त तक करबद्ध निवेदन करना चाहेंगे कि किसी भी सिरे के साथ में बड़े फाइनेंशियल बर्डन को बढ़ाने से पूर्णतया स्वयं को आप रोकने का प्रयत्न करें। गृहस्थ जीवन के साथ में अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर्स आपके लिए बने हुए। स्टॉक मार्केट के साथ यहाँ पंचम के केतु की वजह से, क्योंकि केतु मंगलवत फल करते हैं, आप यहाँ अपनी जो स्टेबल नोट होती है, बहुत धीमेपन के साथ में जीवन को जो देखने की प्रवृत्तियाँ और प्रगति होती है, उसके साथ चलिएगा। जल्दबाजी दिखाना यहाँ पर बिल्कुल भी ठीक नहीं है। करबद्ध आपसे निवेदन करना चाहेंगे, जो महानुभाव हायर एजुकेशन के साथ में डिसीजन ले रहे हैं, रोकने की ज़रूरत नहीं। विदेश संबंधी स्थितियां आपके लिए ठीक ठाक तौर पर प्रगतिशीलता को लेकर है। नवंबर और दिसंबर 2023 के महीने के साथ में राहु की स्थितियां यहाँ चिंताओं के साथ में भागदौड़ बढ़ाती है। व्यक्ति एक तो ऊर्जा के साथ भागता है और एक चिंता के साथ में भागता है। यहाँ चिंताओं के साथ भागदौड़ बढ़ेगी, परंतु परिणाम सुखद स्थितियों को लेकर चलने वाले होंगे। मिथुन राशि के जातकों के लिए संभावनाएं इन छह महीनों में अपार है। समय यहाँ आपके सामने कर्म की खटखटाहट को रख रहा है, उसको अपनाकर चलते चले जाइएगा। हम वाणी को यहीं विराम देते हैं। ऐसी चर्चाओं के साथ में उपस्थित होने का प्रयत्न करते चले जाएंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।